हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, इतिहास के वन लाइनर क्वेश्चन की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। अगर इससे पहले का आपने प्रैक्टिस सेट नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो आज का क्वेश्चन जो है पाँच सौ इक्यावन से लेकर के पाँच सौ पचास है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाना घास मैदान कहाँ पर है? तो सवाना घास का मैदान अफ्रीका में है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में मिला है? तो सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुम्फा अभिलेख में मिला है। सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की कब स्थापना की? तो सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। समुदाय होता है तो समुदाय मूर्त होता है। सबसे सुरक्षित तरीके से जांच करने की विधि है तो सबसे सुरक्षित तरीके से जांच करने की विधि एम आर आई यानी मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग है। सबसे तेज दौड़ने वाला जमीन पर रहने वाला जानवर कौन सा है? तो सबसे तेज दौड़ने वाला जो जमीन पर रहता है वह जानवर चीता है। सन उन्नीस सौ सत्तानबे में गुजरात के मुख्यमंत्री शंकर सिंह वघेला का पक्षपात करने का आरोप वहां के जिस राज्यपाल पर लगाया गया था उनका नाम क्या था? तो उनका नाम जो है कृष्णपाल सिंह था। अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? तो अंबेडकर जयंती चौदह अप्रैल को मनाई जाती है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है गीत की रचनाकार कौन है? तो इस गीत के रचनाकार जो है राम प्रसाद बिस्मिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट कॉम इंटरनेट डोमेन नाम किससे संबंधित है? तो यह जो है कॉमर्शियल से संबंधित है। संसार का सबसे बड़ा जैव ईंधन संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो यह जो है ब्राज़ील में स्थापित किया गया है। ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? तो ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई एक पॉइंट छः सौ छिहत्तर मीटर की होती है। बैरिंग जलडमरू मध्य किन दो देशों के मध्य है? तो यह अमेरिका एवं रूस देशों के मध्य में है। अराकान योमा किस देश में है? तो अराकान योमा म्यांमार देश में है। चैत्य किस धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है? तो चैत्य जो है बौद्ध धर्म के अनुयायियों का पूजा स्थल है।
हैदराबाद में जन्मे भारतीय क्रिकेटर वी वी एस लक्ष्मण का पूरा नाम क्या है? तो इनका पूरा नाम वेंगा पुरचपू वेंकट साई लक्ष्मण है। हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो हिंदू सोशल ऑर्गेनाइजेशन पुस्तक के लेखक पी एच प्रभु हैं। हिंदू पौराणिक कथाओं में कौन सा सर्प कालिंदी नदी में रहता था? तो जो है वह कालिया जो है सर्प कालिंदी नदी में रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिडिंबा के पति कौन थे? तो हिडिंबा के पति भीम थे। हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या कितनी होती है? तो हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या एक होती है। हर्यक वंश के किस राजा का उपनाम श्रेणिक था? तो हर्यक वंश के बिंबिसार राजा का उपनाम श्रेणिक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक H T M L coding में एक कार्यक्रम चलाते हैं, डॉट डॉट रूप में सामने के अंत से काम करता बैकएंड रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इसमें जो आपका भरा जाएगा वह नोटपैड यानी इंटरनेट एक्सप्लोरर हो जाएगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सबसे पहले किस बड़े नेता का निधन हुआ था? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सबसे पहले गा-, महात्मा गांधी का निधन हुआ था, जिसमें इन्हें नाथूराम गोडसे ने गोली मार दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। स्क्रीन पर डिस्प्ले किए गए पिक्सल की संख्या को स्क्रीन कहते हैं, तो इसे रिलेटेड रिकॉर्ड्स ग्रुप कहते हैं। सोडियम सल्फेट कारखाना कहाँ है? तो सोडियम सल्फेट कारखाना डीडवाना नागौर में है। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी में स्थित ग्रहों का सही क्रम में है, तो सबसे पहले शुक्र, पृथ्वी, मंगल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? तो यह पृथ्वीराज चौहान के शासनकाल में राजस्थान आए थे। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की सरकार का उद्घाटन कहाँ किया था? तो सिंगापुर में किया था। सीटी स्कैन का पूरा नाम है, तो सीटी स्कैन का पूरा नाम कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफ स्कैन है।
सिंधु सभ्यता के लोग किस क्षेत्र के निवासी थे? तो सिंधु सभ्यता के लोग भूमध्य सागरीय क्षेत्र के निवासी थे। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार कौन है? तो सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार मोहम्मद इकबाल हैं। सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा क्या थी? तो सातवाहन शासकों की राजकीय भाषा प्राकृत थी। संविधान के अनुसार राज्यपाल केंद्र का किस प्रकार का प्रतिनिधि है? तो यह जो है संवैधानिक प्रकार का प्रतिनिधि है। सर्वप्रथम रोम के साथ किन लोगों का व्यापार प्रारंभ हुआ? तो तमिलों एवं चेरों के लोगों का व्यापार प्रारंभ हुआ था। सरकार को सभी स्रोतों से प्राप्त आय क्या कहलाती है? तो सरकार को सभी स्रोतों से प्राप्त आय सार्वजनिक वित्त यानी सार्वजनिक आय कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुदाय सामुदायिक भावना व्यक्त करता है। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो सबसे हल्का तत्व हाइड्रोजन है। सबसे तेज रफ्तार रेलगाड़ी किस देश में है? तो सबसे तेज रेलगाड़ी फ्रांस देश में है। सन 2000 में डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर नामक Hindi फिल्म किसने बनाई थी? तो जब्बार पटेल ने बनाई थी। अंबेडकर वाल्मीकि मलिन बस्ती आवास योजना कब प्रारंभ की गई? तो यह 2 दिसंबर 2001 को प्रारंभ की गई। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसने कहा था? तो यह राम प्रसाद बिस्मिल ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट I N I extension किस तरह की फाइल के लिए संदर्भित करता है? तो यह सिस्टम फाइल के लिए संदर्भित करता है। संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, तो संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया द्वीप समूह है। भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण 1950 में किया गया था। भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप मंजली नदी द्वीप है। अशोक के सात स्तंभ लेख कितने अलग अलग स्थानों पर मिले हैं? तो यह जो है छह अलग अलग स्थानों पर मिले हैं। जन्म मृत्यु पंजीकरण अधिनियम कब अस्तित्व में आया यानी सामने आया? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में यह सामने आया यानी लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद में टकसाल किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो जो टकसाल थी वह एक कंपनी थी, यह जो है वो उन्नीस सौ तीन ईस्वी में स्थापित की गई थी।
हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा कब प्रदान किया गया? तो हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा 1971 में प्रदान किया गया था। तो आशा करते हैं आपको यह क्वेश्चन पसंद आए होंगे। अगर आपको यह क्वेश्चन पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। हम डेली आपके लिए बहुत ही अच्छे प्रैक्टिस सेट लेकर आते रहते हैं। तो चलिए, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।